कलर्स टीवी के पॉपुलर सीरियल Nima Denzongpa में हमने अब तक देखा कि प्रियल क्रिश को रोटी देती है, लेकिन नीमा बदल देती है, वही रोटी प्रियल खा लेती है। आगे हम देखते हैं कि तुलिका कहती है कि मुझे नासिक वाली प्रॉपर्टी के बारे में पता था, लेकिन मैंने अपने आप में बदलाव किया। सुरेश ने भी एक मौका नहीं दिया मुझे। वहीं सुरेश कहता है, जिस प्रॉपर्टी के चलते तेरे में बदलाव आया है ना, वो प्रॉपर्टी मेरी थी ही नहीं और ना है। और सुरेश जज से कहता है कि मुझे डिवोर्स चाहिए। वहीं हम देखते हैं कि तुलिका कोर्ट रूम से रोते रोते निकल जाती है। वहीं वकील जज को पेपर्स देता है, जिसे देखकर सुरेश भी हैरान होता है। वहीं हम देखते हैं कि यहाँ पर प्रियल ने जो रोटी खाई होती है उससे वो अजीब सी हरकतें करती है और यहाँ पर नीमा और क्रिश के ऊपर वार करने जाती है। वेल, हम देखते हैं कि प्रियल और ताईजी मिलकर नीमा को सबक सिखाने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ नीमा कहती है कि जो आप क्रिश के साथ करने वाली थी वही आपके साथ हो रहा है। आज मैं विराट सर को सब कुछ सच सच बता ही दूंगी। वहीं आगे हम देखते हैं कि विराट है अपनी माँ को पिक करने एयरपोर्ट जाता है। आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर विराट की माँ जैसे ही घर में एंट्री करती है वैसे ही वो गिर जाती हैं और यहाँ पर ये नाम भी क्रिश को फंसा दिया जाता है कि पानी क्रिश ने ही गिराया था और नीमा ने पोछा लगाने से इनकार किया था। वहीं आगे हम देखते हैं कि जब क्रिश है जो पैर छूने जाता है तो यहाँ पर विराट की माँ पैर नहीं छूने देती है। और आगे हम देखते हैं कि नीमा है जो ये कहे मुझे विराट सर से कुछ बात करनी है, और लेकिन यहाँ पर जो है ताई जी रोकने की कोशिश करती हैं। अब क्या नीमा जो है विराट को सच्चाई बता पाएगी कि प्रियल है जो क्रिश के साथ अजीब हरकतें कर रही है और उसे पागल करना चाहती है? जानने के लिए देखना ना भूलें Nima Denzongpa. टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।